ओम नमः शिवाय, जय महाकाल। कुछ लोगों का कहना है कि क्या महिलाएँ शंकर भगवान की पूजा कर सकती हैं, क्या उन्हें स्पर्श कर सकती हैं? कुछ लोगों का ये भी कहना है कि शादी के बाद महिलाओं को shivling नहीं स्पर्श करना चाहिए क्योंकि पार्वती माता गुस्सा हो जाती हैं। तो ऐसा किसी भी पुराण में नहीं लिखा। हमने पूरी shivpuran पढ़ी पर ऐसा कहीं भी वर्णित नहीं है, ना तो shivpuran में, ना लिंग पुराण में, ना स्कंद पुराण में, किसी भी पुराण में ऐसा नहीं लिखा है कि महिलाएँ shivling का स्पर्श ना करें। ये जरूर वर्णित है कि अशुद्धता में shivling का स्पर्श ना करें, क्योंकि हर एक महिला, हर एक बेटी महादेव को अपने पिता या भाई के रूप में ही देखती है। आज तक हमने किसी के मुख से नहीं सुना कि महादेव को अपने पति के रूप में पूजती है, बल्कि ये सुना है कि उमापति महादेव की पूजा करने से एक बेटी को अच्छा घर वर मिल जाता है और जो महिलाओं की शादी हो जाती है तब उनकी सुहाग की वृद्धि होती है, उनकी पति की उम्र लंबी होती है, वो हमेशा सुहागिन रहती हैं, इसलिए महादेव की पूजा की जाती है। पुराण में वर्णित है कि देवऋषि नारद जी कहते हैं कि यदि बेटियां शिव जी की आराधना करें तो उस बेटी के घर और वर के चुनाव की जिम्मेदारी उमापति महादेव ले लेते हैं और उस बेटी को अपनी बेटी अशोक सुंदरी की तरह प्रेम करते हैं। तो क्या वो बेटियाँ शादी के बाद जब महिला में गिनी जाएंगी तो क्या वो अपने पिता यानी महादेव को अपने पति के रूप में देखने लग जाएंगी? क्या ऐसा कभी हो सकता है? क्योंकि संसार की हर बेटियां महादेव के अपने पिता के रूप में ही देखती हैं, तो माता पार्वती कैसे उस महिला से गुस्सा हो सकती हैं? सोचने वाली बात है। जब हमारे राजा राम भगवान कृष्ण का काम नहीं चला महादेव के बिना, तो क्या हमारा जीवन महादेव के बिना चल सकता है? क्या हम महिलाओं या बेटियों का जीवन महादेव के बिना चल सकता है? चाहे हिंदू हो या हो मुसलमान, जो पांच तत्व महादेव ने बनाए हैं उन पांचों का प्रयोग तो सभी कर रहे हैं, क्योंकि जल महादेव की जटाओं में है, आग महादेव की तीसरी आंख में है और हवा इसलिए है महादेव से क्योंकि उनकी गले में जो नाग है वो वायु का ही भोजन करता है और डमरू में शब्द की आवाज़ निकलती ही आकाश का प्रतीक है। ऐसे हैं महादेव जिनके अंदर पृथ्वी के पांचों तत्व दिखाई पड़ते हैं, क्योंकि इस पृथ्वी पर ना तो मेरा, ना तो आपका, ना तो महादेव के बिना किसी का कार्य चला है, ना तो चलेगा, इतना तो तय है। तो आप अपने जीवन में चाहे स्त्री हो या हो पुरुष, दोनों को महादेव की पूजा करना अनिवार्य है, क्योंकि संसार में विधाता ब्रह्मा का लिखा भी यदि कोई मिटा सकता है तो वो है महादेव। हर हर महादेव।